नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज जो हम पेपर की चर्चा करने जा रहे हैं वो है इंटरनेशनल Political Economy। ये जो पेपर है यह बीए प्रोग्राम 5th सेमेस्टर या बीए ऑनर्स Political Science के स्टूडेंट्स को डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव कोर्स के तौर पे पढ़ना है। इसका आप सिलेबस देखिए, ये इसका सिलेबस है इंटरनेशनल Political Economy, जिसमें आपकी लगभग 5 यूनिट्स हैं। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो 5th सेमेस्टर में आ गए हैं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो हमारा 5th सेमेस्टर अपडेट हुआ है, तो उसमें ये पेपर इंट्रोड्यूस करा है आपको। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक व्यवस्था, देखिए ये अभी तक सबसे नया पेपर है इस एनईपी सिस्टम में। दिल्ली यूनिवर्सिटी पहली बार इस तरीके का पेपर पढ़ा रहा है। हालांकि जो टॉपिक्स हैं इसके, जो आप देखेंगे पेपर में, वो कई बार हमें जो पुराने पेपर्स होते थे उसमें भी, अ, इंक्लूड कर रखा होता था, मगर एज अ पेपर के तौर पे यह एक नया पेपर है। अब देखिए ये जो पेपर है इसकी थोड़ी सी रूपरेखा को समझिए, ठीक है। अ, इस बार जो स्टूडेंट्स हैं, जो बीए प्रोग्राम के जो स्टूडेंट्स हैं, उनको एक आईआर का पेपर पढ़ना पड़ रहा है, जो माइनर के तौर पे वो है पढ़ रहे हैं वो जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। और जितने भी बीए प्रोग्राम या बीए ऑनर्स के जो स्टूडेंट हैं, जिनको ऑप्शन में मिला है डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स में, जिसमें आपको 2 पेपर इंट्रोड्यूस करे गए हैं DSE में, जिसमें एक है अंडरस्टैंडिंग अंबेडकर, कि अंबेडकर को समझना, अंबेडकर को पढ़ना, और दूसरा जो पेपर है वो है इंटरनेशनल Political Economy। तो ये, ये वाला जो पेपर है हम इसको डील करने जा रहे हैं। तो जो स्टूडेंट आईआर का जो पेपर पढ़ रहे हैं, तो एक तरीके से उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ये जो पेपर है ये एक तरह से आईआर का एक एक्सटेंशन है, ठीक है। ये आईआर की जो समझ है हमारी, जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध वाला जो पेपर हमें बना के देता है, उससे हमें थोड़ा सा आगे लेके चलता है, ठीक है। पेपर बहुत ही अच्छा पेपर है, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स हैं बीए प्रोग्राम के, उन सभी को इंटरनेशनल का मीनिंग तो समझ में आया था, ठीक है। जो भी, अ, ऐसा कोई चीज़ जो हमारे डोमेस्टिक स्पेयर से बाहर हो, ठीक है, एक तरह से लक्ष्मण रेखा से जो बाहर की जो दुनिया है, यानी जो हमारी जो टेरिटरी है, हमारे देश की जो सीमाएं हैं, उसके बाहर घटित होने वाला, ठीक है, तो इंटरनेशनल जो एक अलग डोमेन है जहाँ पे रूल ऑफ लॉ एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, ठीक है, जो जो स्टेट्स हैं इंटरनेशनल लेवल पे, जो देश हैं या जो राज्य हैं उनको कंट्रोल कर सके, ठीक है। तो ये एक ऐसा स्फेयर की बात कर रहा है। और इंटरनेशनल के बारे में हमने आईआरए वाले पेपर में, मॉड्यूल में भी हमने समझा कि इंटरनेशनल है क्या, ठीक है। Political economy, ठीक है। तो देखिए ये जो पेपर है ना, ये आपका एक तरह से मिक्सचर है, ठीक है। एक आपको दो तीन डिसिप्लिन को साथ लेकर एक समझ आपको देता है। इसका आर्ग्यूमेंट ये है कि जो आईआर का जो पेपर है ना, ये हमें केवल और केवल एक थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड कराता है, ठीक है, थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग। और इस पेपर के माध्यम से हम क्या करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जो पॉलिटिकल या politics है, ठीक है, और जो इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स प्लस में सोशियोलॉजी, इन तीनों का एक तरह से मिक्सचर करके ये समझाने का प्रयास कर रहा है कि जो इंटरनेशनल लेवल पे जो गठित हो रहा है या कोई भी चीजें हो रही हैं, वो कहीं ना कहीं इन सभी के मिक्सचर के द्वारा हम जो घटित हुआ है, कोई भी इवेंट हुआ है, ठीक है, इसको समझ सकते हैं। अब क्या है कि जो आईआर का जो पेपर है वो आपको एक थियोरेटिकल एक्सप्लेनेशन देगा। जैसे रियलिज्म है, रियलिज्म बोलेगा कि नहीं, आ, ये जो क्लासिकल रियलिज्म है वो ये बोलता है कि ये मानव के स्वभाव में है कि वो आ, लड़ाई करते रहे हैं, ठीक है, ये मानव के स्वभाव में। दूसरा तरफ से रियलिज्म का ही एक स्ट्रक्चरल रियलिज्म बोलेगा कि नहीं, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो व्यवस्था है ना वो इस तरीके की है जिससे जो लड़ाइयाँ होती रहती है। दूसरी तरफ आइडियलिज्म ये बोलेगा कि नहीं, हम इस अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था जो है जिसमें एनार्की है, कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, हम इसको मिनिमाइज कर सकते हैं, ठीक है, हम कोऑर्डिनेशन करके संधि बना के इस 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 स्तर को हम रोक सकते हैं, यानी जो संभावित जो युद्ध है उनको हम रोक सकते हैं, ठीक है। तो एक आपको थियोरेटिकल एक्सप्लेनेशन देता है, ठीक है, इंटरनेशनल इवेंट्स के बारे में। बट जो ये पेपर है जो आपका इंटरनेशनल Political Economy, ये आपको एक मल्टी डायमेंशनल पर्सपेक्टिव देता है, ठीक है, मल्टी मल्टी डायमेंशन किस लिए? क्योंकि आपको ये बहुत सारी चीज़ों से मदद करता है कोई भी अंतर्राष्ट्रीय घटना को समझने के लिए, या जो अंतर्राष्ट्रीय जो स्तर पे कुछ चीज़ घटित हो रही है उसको समझने के लिए हमें जो Political Science के जो मेथड्स हैं या जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो इकोनॉमिक्स के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो सोशोलॉजी के कॉन्सेप्ट्स हैं, उन सभी का यूज करते हुए, तो ये क्या हो गया आपका मल्टी डायमेंशनल, ठीक है, मल्टी डायमेंशनल एक अप्रोच रखता है, ठीक है, यानी बहुस्तरीय एक पैमाना रखता है समझने के लिए। क्योंकि बहुस्तरीय क्यों बोला? क्योंकि ये आपका politics के भी कॉन्सेप्ट्स को इंक्लूड करता है अंतर्राष्ट्रीय संबंध को समझने के लिए या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो घटित हो रहा है उसको समझने के लिए। तो ये जो मैप है इसी के माध्यम से देखिए जो इंटरनेशनल लेवल पे हो रहा है, ये जो ये जो वेब बना है या फिर कुछ भी गए कि कोई घटित हो रहा है, तो इसको समझने के लिए हमारे पास कोई एक जो डिसिप्लिन है Political Science, इसी से हम नहीं समझ सकते, ठीक है। ये हमें एक तरह से पूरा अंडरस्टैंडिंग नहीं प्रोवाइड कराता है ना इकोनॉमिक्स पूरा, इन दो, इन सबका एक मिक्सचर हमें एक अच्छा हमें आ, कह सकते हैं कि अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड कराएगा। इस पेपर का ये फिलॉसफी है, ठीक है, ठीक है। तो बहुत सारे डिसिप्लिन को, उसके कंसेप्ट्स को यूज करते हुए इस पेपर को बिल्ड करा गया है कि हम जो अंतर्राष्ट्रीय जो समझ है हमारी, हमारी जो, जो वैश्विक दुनिया की जो समझ है उसको समझने के लिए हमें, हमें कोई एक दृष्टिकोण नहीं बल्कि हमें सभी दृष्टिकोण का मदद लेना पड़ेगा। अब देखिए इसको हम समझते हैं, देखिए एक तो है आपका इंटरनेशनल Political Economy और एक है आपका जो अपर केस में है यानी कैपिटल लेटर में है इंटरनेशनल Political Economy, ठीक है, अपर, ठीक है, लोअर। देखिए जो इंटरनेशनल Political Economy है वो क्या है आपकी एक फील्ड ऑफ इंक्वायरी है, ठीक है, क्या है, एक जांच का क्षेत्र है जहां पे हम क्या फोकस करते हैं कि हम फोकस करते हैं एक्टर्स पे और उनकी समस्याओं पे जो कि अंतर्राष्ट्रीय है या अंतर्राज्यीय है या एक राष्ट्रीय सीमा के पार है, ठीक है। अब देखिए यहां पे जो आपको समझना है वो ये समझना है कि एक्टर्स कौन होते हैं, ठीक है, एक्टर्स। देखिए मैंने इंटरनेशनल रिलेशंस में भी यही बताया था कि जो एक्टर्स का यहाँ पे मतलब होता है कि जो इंटरनेशनल स्टेज पे, जैसे मान लीजिए ये एक तरह से लक्ष्मण रेखा है आपकी, ठीक है, ये एक तरीके की लक्ष्मण रेखा है, ठीक है, और ये आपका है डोमेस्टिक स्फीयर, ठीक है, डोमेस्टिक, और ये जो स्फीयर है आपका ये है इंटरनेशनल, यानी लक्ष्मण रेखा के जो इस तरफ की जो दुनिया है जहां पे आपकी कानून, समाज, संविधान, लोग जो भी हैं, और एक जो दुनिया जो आपके देश के बाहर की जो दुनिया है, जो लक्ष्मण रेखा के बाहर की जो दुनिया है, उसे हम क्या बोल रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय जगत बोल रहे हैं या अंतर्राष्ट्रीय स्पेस बोल रहे हैं, ठीक है। तो जो एक्टर्स हैं, अब देखिए जो एक्टर्स हुए वो कौन-कौन हुए, एक तो स्टेट हो गया, ठीक है, और बहुत सारी थ्योरी स्टेट को सेंटर में रख के चलती, ठीक है। तो जो एक्टर्स हैं, अब देखिए Political Economy ना एक्टर्स को एज सच डिफाइन नहीं करती, मगर स्टेट एक इंपॉर्टेंट एक्टर है, ठीक है। और भी होते हैं जैसे आ, आ, और भी इंस्टीट्यूशंस हो गए, या फिर एनजीओज को भी कई बार स्टेट, नॉन स्टेट एक्टर बोला जाता है, ठीक है। तो वो भी परफॉर्म करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, यानी जो लक्ष्मण रेखा के बाहर की जो दुनिया है वहां पे एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं एनजीओज भी, मगर उनको किस तौर पे इंट्रोड्यूस करा जाता है कि ये नॉन, ये, आ, ये नॉन एक्टर है, ठीक है। मगर जो यहाँ पे हमें जो लेके चलना है वो हमें स्टेट को लेके चलना है, ठीक है। तो जो स्टेट है उसकी समस्या क्या है, ठीक है, किसकी इंक्वायरी पे फोकस है, जो हमारा इंटरनेशनल Political Economy है, जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अर्थव्यवस्था है, वो क्या है, एक जांच का क्षेत्र है जहां पे जो अभिनेता है, अभिनेता मतलब राज्य एक तरीके से, अभी, अभी के लिए आप एक राज्य को लेके चल सकते हैं, ठीक है। राज्य के जो मुद्दे हैं, राज्यों, ठीक है, अभिनेताओं और मुद्दों पर केंद्रित है, जो या तो अंतर्राष्ट्रीय हैं या एक राष्ट्र के बाहर के हैं, ठीक है। अब यहां पे एक चीज ये समझना है कि जब हम स्मॉल वाले केस की बात कर रहे थे तो हमें एक चीज तो क्लियर आया है कि एक फील्ड ऑफ इंक्वायरी है, इसको लिख लो, इस वाले पॉइंट को हाईलाइट कर लो, फील्ड ऑफ इंक्वायरी, जो किसकी बात करता है, एक्टर्स और उसके इश्यूज की बात करता है जो इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है, क्लियर हुआ। फिर हम बात करते हैं कि कुछ जो एनालिसिस्ट हैं, ठीक है, कुछ जो एनालिसिस्ट हैं वो कई बार ग्लोबल Political Economy भी का नाम भी देते हैं, मगर यहां पे एक चीज समझना है कि ये दोनों डिफरेंट है।
ठीक है। ये जो इंटरनेशनल Political Economy है और ग्लोबल Political Economy है ये अलग है। ग्लोबल Political Economy इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये इसमें जो नए नए मुद्दे हैं, जैसे मान लीजिए कि साइबर का कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, साइबर का प्रॉब्लम, जो डेटा का प्रॉब्लम है, ये अभी बहुत ज़्यादा हाईलाइट में आया, 10-12 साल, 15 साल, 20 साल, उससे पहले इतना नहीं था, ठीक है, या 25 साल पहले, ठीक है। क्लाइमेट का देखो, क्लाइमेट कब आ रहा है आपका 1971 के बाद आ रहा है, 1972 के बाद आ रहा है, जो बुक्स आई, ठीक है, साइलेंट स्प्रिंग हो गया और जो कॉन्फ्रेंसेस हुए, तो ये सभी मुद्दों को समाहित करने की बात करता है, ठीक है। अगर मैं थोड़ा सा बत-, अ, चित्र बना के समझाना चाहूँ तो देखिए, अ, जो इंटरनेशनल Political Economy है, इंटरनेशनल Political Economy, ये इसके बड़ा जो स्फेयर है वो आपका जियो Political Economy, ठीक है, क्योंकि इसमें करंट के जो मुद्दे हैं, जो करंट, करंट के जो हैपनिंग्स हैं, जो इवेंट्स हुए हैं, वो कैसे शेप और उन सब पे इंक्लूड कर देता है, ठीक है। तो इसमें आप देखोगे तो क्या क्लाइमेट चेंज का, हंगर का, ठीक है, या जो इलिसिट मार्केट है, जो गैर आधिकारिक या अवैध बाजार है, उन सभी के मुद्दों को समाहित करता है, ठीक है। और कई बार ये जो वर्ड है ये इंटरचेंजेबली है, मतलब दोनों एक दूसरे को कई बार हम ग्लोबल Political Economy भी बोल देते हैं, कई बार हम, अ, इंटरनेशनल Political Economy, तो ये चेंजेबल है, ठीक है। मगर थोड़ा सा डिफरेंस आप सबको क्लियर होना चाहिए कि इसमें जो ग्लोबल इश्यूज हैं उनको इंक्लूड करा जाता है। तो, तो जो मेन जो पॉइंट है यहाँ पे इधर आ जाएगा आपका ग्लोबल करंट इश्यूज, ठीक है। अब जो दूसरा जो है, जो हमारा जो कैपिटल लेटर में है इंटरनेशनल Political Economy, इसको समझना है, ये हमारा एक्चुअल में डिसिप्लिन है। अगर आप पेपर को भी ध्यान से देखें, देखिए यहाँ पे भी देखिए, आ, तो देखिए, आ, इससे पहले जो हम, आ, स्मॉल लेटर में क-, कर रहे थे या फिर जो लोअर केस में था, वो था एक फील्ड ऑफ इंक्वायरी, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका फील्ड ऑफ इंक्वायरी, ठीक है, जिसका केवल फोकस किस पे है, एक्टर्स पे है और उनके मुद्दों पे है जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है। दैट्स इट, इतना ही काफी है, ठीक है। अब उसके बाद जब हम बात कर रहे हैं, इधर लिख देते हैं फील्ड ऑफ इंक्वायरी, ठीक है। जो दूसरा है जो दूसरा है, जो इंटरनेशनल Political Economy है, जो अपर केस में है, ठीक है, वो क्या आपका multi disciplinary method of inquiry. तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, मल्टी डिसिप्लिन, ठीक है, नरी, ठीक है। तो यहीं पे आपका सारा अंडरस्टैंडिंग क्लियर होना चाहिए। तो जो मल्टी डिसिप्लिनरी कह रहा है, तो मल्टी डिसिप्लिनरी का मीनिंग ये होता है कि देखिए हम सब यूनिवर्सिटीज़ में देखते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट रहते हैं, जैसे सोशोलॉजी का डिपार्टमेंट हो गया, Political Science का डिपार्टमेंट हो गया, इकोनॉमिक्स का डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट, जैसे फिलोसफी का कोई डिपार्टमेंट हो गया, फिलोसफी, ठीक है, फिलोसफी। तो नो डाउट इनको सब सोशल साइंस कई बार एक जगह बोलते हैं कि ये सोशल साइंस का डिपार्टमेंट है, ठीक है। तो ये सभी डिपार्टमेंट्स का कोई ना कोई कोर कंसेप्ट होता है, उनके टूल्स अलग होते हैं, मेथड्स अलग होते हैं। इन सभी का यूज करते हुए, यानी मल्टी डिसिप्लिनरी, इन सभी का यूज करते हुए इस इंटरनेशनल Political Economy को समझना, यहाँ पे इवेंट्स को समझना, यहाँ पे घटनाओं को समझना, ये इंटरनेशनल Political Economy किस तरीके से चलती है, किस तरीके से व्यवहार करती है, क्या इसके मुद्दे हैं, इन सबको समझने में मदद कर, ठीक है। तो ये क्या है आपकी multi disciplinary method of inquiry. अब ये मेथड है, ठीक है, यहाँ पे मेथडोलॉजी इसलिए नहीं लिखा है, देखिए यहाँ पे आपको ये समझना हुआ कि मेथड अलग होता है और मेथडोलॉजी अलग होती है। तो मेथड और मेथडोलॉजी, देखिए जो मेथड्स होते हैं ना ये ओपन होते हैं, ठीक है, मतलब एक तरह से ओपन तरीके या फिर खुले तरीके जिसे आप सब यूज कर सकते हैं। मेथडोलॉजी में क्या होता है कि कोई एक पर्टिकुलर एंगल आ जाता है, या तो आपका थिंकर का एंगल हो जाएगा या फिर कोई एक तरीका जो व्यवस्था किसी ने बना रखी है, पहले से कोई व्यवस्था बना रखी है, तो उसे मेथडोलॉजी बोल देंगे, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि जैसे बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, ठीक है, आपके पास बहुत सारा डेटा अवेलेबल है। जैसे आसमान में देखो, जैसे स्टार्स होते हैं, ठीक है, स्टार्स होते हैं, ठीक है, तो आपने ये क्या है जो स्टार्स है एक तरीके से ये आप ओपन मेथड देख लो, ठीक है, ओपन मेथड या ओपन सोर्स तरीके या फिर जो जर्नल जो आपके पास तरीके हैं वो सब आपको मौजूद है, ठीक है, ओपन मेथड एक तरीके से। अब यहाँ पे क्या कर रहे हो कि जैसे मेरे को यहाँ पे पहुँचना है, यहाँ पे पहुँचना है, तो आप कोई एक रास्ता ईजाद कर ले तो ऐसे एकदम डायरेक्ट वाला, ठीक है, मेथडोलॉजी, ठीक है। तो कोई एक पर्टिकुलर तरीके से आपने जो इन्वेंट करा जिसमें आपका, इसमें मेथडोलॉजी में क्या आ जाएगा, आपका थिंकर का कोई पर्सपेक्टिव आ जाएगा, ठीक है, या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन का कोई पर्सपेक्टिव आ जाए, तो ये सब चीज़ें होती हैं।
तो यहाँ पे मेथड्स लिखा है, तो मेथड ऑफ इंक्वायरी है। तो मेथड ऑफ इंक्वायरी इसलिए लिखा है कि जो ये जो डिसिप्लिन है, इनके जो मेथड हैं, इन सब का यूज करते हुए, ठीक है, अगर एक पर्टिकुलर डिसिप्लिन का मेथड लेता तो मेथडोलॉजी हो जाता, ठीक है, मगर यहाँ पे क्या लिखा है, मेथड ऑफ इंक्वायरी, ठीक है। तो इन सब के जर्नल जो मेथड्स है उन सबको समाहित करते हुए, ठीक है। और इसका जो उद्देश्य है वो क्या है वो समझिए। देखिए, aims to explain the interconnection between political, economic and social topics that are not addressed by the separate discipline. अब ये जो आईपीई है, जो पेपर है, वो ये कह रहा है कि हम ये जो डिसिप्लिन है ना, इन सब का मेथड यूज करते हुए हम एक इंटरकनेक्शन के द्वारा इन सबको समाहित करके करते हुए ये जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई घटना है या कोई व्यवहार है जो हो रहा है, उन सब चीजों को हम समझने की कोशिश करेंगे। जो इससे पहले जो सेपरेट डिसिप्लिन है वो अपने अपने अलग-अलग पर्सपेक्टिव देते, ठीक है। तो ये इसका मीनिंग है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक विषयों के बीच अंतर संबंध को स्पष्ट करना, ठीक है, इन सब का इंटरकनेक्शन देखना जिन्हें अलग-अलग विषयों द्वारा संबोधित नहीं किया जाता। क्योंकि देखिए जो Political Science का स्टूडेंट है वो पॉलिटिकल तरीके से ही देखेगा इंटरनेशनल स्फीयर को, जो इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट है वो जो अंतर्राष्ट्रीय जो जगत है उसको इकोनॉमिक्स के तौर पे देखेगा, फिलोसॉफिकल जो स्टूडेंट है वो फिलोसफी के थ्रू देखेगा। मगर इन सब का एक साझा जो व्यू है वो कोई नहीं देख रहा कि हाँ क्या हम इन सबको जोड़ते हुए एक दृष्टिकोण बढ़ा बना सकते हैं। तो ये जो डिसिप्लिन है ये, ये ट्राई करने की कोशिश कर रहा है कि इन सभी के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग, इन सबको साथ लेते हुए अंतर्राष्ट्रीय जगत को समझना या अंतर्राष्ट्रीय स्फीयर को समझना। और पॉइंट क्या लिखेंगे आप sir? Combine concepts and methods and insights from economics, political science and sociology. तो इन सभी के जो अवधारणाएँ हैं, जो कंसेप्ट हैं, जो विधियाँ हैं, जो मेथड्स हैं और अंतर्दृष्टि यानी इनसाइट्स, ठीक है, उन सबको जोड़ते हुए चीजों को समझना, ठीक है।
तो इसमें ये क्या क्या चीज़ें इंक्लूड कर देंगे? ये हिस्ट्री को भी इंक्लूड कर देंगे, ठीक है, जो हिस्टोरिकल अंडरस्टैंडिंग है हिस्ट्री को इंक्लूड कर देंगे, जो फिलोसॉफिकल जो आइडियाज है उन सबको ऐड करते हुए एक comprehensive explanation of global process, ठीक है, एक, एक ज़्यादा समृद्ध और ज़्यादा व्यापक जो समझ है उसको उपलब्ध कराना या उसकी व्याख्या करना, ठीक है, जिसमें ये सारे डिसिप्लिन को यूज करते हुए उनके कॉन्सेप्ट, उनके अवधारणाएं, उनकी विधियों सबका प्रयोग करते हुए या उसका, अ, उदाहरण लेते हुए या, या उसका प्रयोग करते हुए इस चीजों को समझना, ठीक है। किसको क्या करना है, एक provide a comprehensive explanation of global process. ये, ये जो वैश्विक स्तर पे जो घटनाएँ हो रही है, जो प्रक्रिया चल रही है, इसको समझाने की कोशिश करना। ये जो इंटर अंतर्राष्ट्रीय जगत पे जो घटनाएँ हो रही हैं, किस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय जगत चल रहा है, उन सब चीज़ों को समझाने की कोशिश कर रहा है। जो कि अंतर्राष्ट्रीय जगत किसके द्वारा देखा जाए तो किसके द्वारा निर्धारित होता है, उसमें सबसे पहले गवर्नमेंट्स आ जाती है, जो वैश्विक स्तर की जो गवर्नमेंट्स है। दूसरा क्या आ जाता है आपका, बिजनेसेस आ जा आ जाते हैं, ठीक है। आप सब देखेंगे आज के टाइम पे तो बहुत जगह businesses. Social forces, social forces क्या है, ठीक है, जो सामाजिक जो शक्ति वो उसका वो कैसे प्रभावी रहती है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, सोशल फोर्सेस। तो एक क्या करना है इसको, एक कंप्रीहेंसिव एक्सप्लेनेशन देना है, ठीक है, यानी एक व्यापक समझ समझ या एक व्यापक व्याख्या करनी है अंतर्राष्ट्रीय जगत की या फिर ग्लोबल प्रोसेसेस की या फिर जो वैश्विक प्रक्रिया है उसको समझाने के लिए, ठीक है। ये लिख, ये आप नोट करिए, ये आपके जो डिसिप्लिन है उसका एकदम क्रक्स है। देखिए आप सब ये सोच रहे होंगे कि देखिए पुराने जो थिंकर्स हैं जैसे जिसमें कार्ल मार्क्स हो गए या एडम स्मिथ हो गए, तो इन्होंने भी तो एक ऐसा ही पर्सपेक्टिव रखा था। वो भी तो यही बोल रहे थे कि जो economy है वही आपके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को, अगर आपने ये आर्ग्यूमेंट पढ़ा होगा सुपर स्ट्रक्चर वर्सेस बेस, तो ये सब जो आईपी है उसी की तो बात कर रहा है। हाँ, नो डाउट ये उसी की बात कर रहा है, एक होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग या एनालिसिस की बात कर रहा है, मगर मॉडर्न वर्ल्ड को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि जो आज आईपीई है उस समग्र विश्लेषण की ओर लौटना चाहता है जो कभी राजनीतिक सिद्धांतकारों और दार्शनिकों द्वारा दिया गया है या फिर दिया किया किया जाता था, ठीक है।
तो ये पुराने आइडिया पे ही आना चाहता है, मगर नई चैलेंजेस के साथ साथ, ठीक है, जो नया डेवलपमेंट हुआ है डिसिप्लिन में, ठीक है, जो नई नई समझ बनी है जो डिसिप्लिन को लेकर, जैसे इतिहास को लेकर या फिर सोशल साइंस, जो Political Science को या फिर सोशोलॉजी को, जो नई नई अंडरस्टैंडिंग है उन सब का प्रयोग करते हुए, ठीक है, यहाँ पे जो एड्रेस करना चाहता है वो एक प्रॉब्लम करना चाहता है कि जो डिसिप्लिनरी स्पेशलाइजेशन है, यानी जो एक कोई डिसिप्लिन है, एक कोर डिसिप्लिन है, उसका एक विशेषता होती है, एक विश्लेषण दक्षता होती है, उसको ध्यान में रखते हुए, ठीक है, उसका प्रयोग करते हुए हमारी जो एनालिटिकल अंडरस्टैंडिंग है या जो उसकी एफिशिएंसी है उसको आगे बढ़ाना चाहता है, ठीक है। इसका जो धारणा है, जो ये मान के चलता है कि कोई एक सिंगल जो डिसिप्लिन है वो आपको एक कंप्लीट समझ नहीं दे सकता है, आपको एक समग्र समझ नहीं दे सकता अंतर्राष्ट्रीय जगत की, ठीक है, क्योंकि जो एक डिसिप्लिन है, जो एक विषय है, जो एकल जो विषय है, वो अलग तरीके से अपनी चीजों को देखता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, स्तर पर। तो ये बात क्या कह रहा है कि जो डिसिप्लिन होते हैं वो ज़्यादातर रिस्ट्रिक्टिव होते हैं अपने डेटा और अपने आइडियाज़ को लेकर, ठीक है, एक तरह से नैरो माइंडेड होते हैं, ठीक है। तो आजकल आप देखो जो एनईपी का भी अगर हम स्ट्रक्चर देखें, एनईपी का स्ट्रक्चर जो देखें, वो यही चीज़ें तो तोड़ना चाह रहा है कि जैसे मान लीजिए एक इंजीनियर है, इंजीनियर को एक इंजीनियरिंग भी करनी है, साथ में उसे म्यूजिक पसंद है तो वो म्यूजिक में भी माइनर डिग्री ले सकता है, इंजीनियरिंग में भी डिग्री ले सकता है, एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच, ठीक है, कि बहुत सारी चीज़ों को साथ लेते हुए समझ, ठीक है, कि केवल और केवल एक सिंगल कि हाँ अगर इंजीनियर है तो केवल उसे साइंस की चीज़ें पसंद हो सकता है उसे इतिहास, हो सकता है उसे लिटरेचर भी समझ में अच्छा लगता हो, ठीक है। तो कोई एक चीज़ मतलब one size fit all model नहीं, सबको यूज करते हुए, ठीक है, मल्टी डिसिप्लिनरी। कई बार जो डिसिप्लिन का जो एक्सप्लेनेशन होता है अंतर्राष्ट्रीय जगत का वो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है या फिर बहुत जटिल भी होता है और कई बार उसमें कोई समझ भी नहीं समझ में आती। और कई बार ये भी होता है कि जो डिसिप्लिन है वो चीज़ों को, वो फ्रेमवर्क को नहीं समझा पाता है, ठीक है, और कई बार उस डिसिप्लिन के बाहर की चीज़ें होती हैं तो वो उसे साइड कर देते हैं। तो इस चैलेंज को दूर करते हुए आईपीई अपना स्टार्ट करता है।
तो अब हम बात करते हैं जो आईपीई है, जो इंटरनेशनल Political Economy है, उसमें बहुत सारे डायमेंशंस हैं, ठीक है, उसके बहुत आयाम हैं, ठीक है। तो आयाम जो अगर हम देखें, जो प्रमुखता से जो आयाम है, सबसे पहला जो आयाम है आपका पॉलिटिकल का है, ठीक है, जिसे राजनीतिक बोल सकते हैं, राजनीतिक। दूसरा आपका हो गया, इसको डायमेंशन लिख लीजिए यहाँ पे, दूसरा जो आपका हो गया वो आपका हो गया इकोनॉमिक, और तीसरा जो आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सोसाइटी, या सोसाइटल लिख लीजिए, सोसाइटल। तो जो आईपीई है, जो इंटरनेशनल Political Economy है, यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अर्थव्यवस्था, इसके बहुत सारे आयाम हैं, यानी पक्ष, ठीक है। जैसे कि अगर आप डेफिनेशन को भी ध्यान से देखो ना, तो पॉलिटिकल आ रहा है और इकोनॉमिक आ रहा है, ठीक है। और भी आयाम है, मगर प्रमुखता से ये तीन आयाम है जिसपे जो थिंकर्स हैं, जो थिंकर्स हैं यानी जो विचारक हैं या फिर जो, जो सोशल साइंटिस्ट हैं वो अग्री करते हैं, वो ये तीन प्रमुखता से। और भी आयाम हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश करी थी कि जैसे यहाँ पे देखिए सोशोलॉजी भी है, इकोनॉमिक्स भी है, पॉलिटिकल भी है, फिलोसफी भी है, हिस्ट्री भी है, तो बहुत सारे आयाम हैं, मगर प्रमुखता से ये तीन आयाम हैं। इन इसका आपको अच्छे से समझ लेना, इसका चित्र भी अगर आप बना के आए, क्या नाम है, अगर पेपर में तो भी अच्छा है, ठीक है। तो ये तीन प्रमुखता से आयाम है।